कि हलो एडिवान मैं डॉक्षर अल्तमर शेख हूं एंडोक्राइन लोजिस्ट मुंबई से आज हम जानेंगे डाइबिटीज के बारे में डाइबिटीज एक मेटाबॉलिक डिसॉर्डर है जहां पर शरीर में ग्लुकोस को अंदर लेने वाला हॉर्मोन जो होता है इंसुलिन या तो वह नहीं बनता है या तो जब अगर वह बन रहा है प्रोडक्शन इंसुलिन का हो रहा है तो तीक तरीके से काम नहीं कर रहा है इसको बोलते हैं डाइबिटीज डाइबिटीज कई तरीके के होते हैं और हर एक चीज में हाई ग्लुकोस जो है कॉमन फैक्टर होता है लोगो को समझ में नहीं आता है या कोई लक्षन नहीं होते हैं कोई symptom नहीं होता diabetes का और जब symptom होते हैं तो यह बहुत वेग होते हैं हलके से कुछ अजीब सा हलका problem होता है या इतना non specific होता है कि हम काफी लोगों को लगता है कि हमको शायर इसके लिए कुछ treatment नहीं लेना चाहिए लेकिन जब हम screening करते हैं या camps होते हैं तब sugar या glucose उन लोगों जब हाई बताता है तब हम कहते हैं कि आपको diabetes पता चला और जिन लोगों को 60% लोगों को जिनको symptom होता है तो उनको क्या होता है किसी को बहुत जादा भूक लगना बहुत जादा प्यास लगना या बहुत वजन कम हो रहा है या आपको बार-बार पेशाब के लिए जाना प अगर आपको symptom है तो इंपोर्टन चीज यह है जर डाइबिटीज के 70% चीजे प्रिवेंटेबल है इसके लिए डाइबिटीज के बारे में और जानी है नो डाइबिटीज फोर नो डाइबिटीज थैंक्यू